खुशखबरी, पीएफ खाते में ब्याज आना शुरू, ऐसे करें चेक। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO ने वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के लिए पीएफ ब्याज दर 8.15% से बढ़ाकर 8.25% कर दी है। वित्त मंत्रालय से मंजूरी मिलने के बाद ब्याज को खातों में जोड़ने का काम शुरू हो गया है। सदस्य ई सेवा पोर्टल, उमंग ऐप और मिस्ड कॉल के माध्यम से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के सदस्यों के लिए एक अच्छी खबर है। वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के लिए पीएफ खातों में 8.25% की वार्षिक ब्याज दर को मंजूरी मिलने के बाद अगले एक से दो सप्ताह में यह ब्याज खातों में जोड़ दिया जाएगा। यह निर्णय कर्मचारियों की बचत को बढ़ाने और उनकी वित्तीय सुरक्षा को मजबूत करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। ब्याज दर वृद्धि की प्रक्रिया। EPFO की central board of trustees CBT की बैठक में 10 फरवरी को यह प्रस्ताव स्वीकृत किया गया था कि पीएफ पर 8.25% की दर से वार्षिक ब्याज दिया जाएगा। हालांकि इसे अंतिम मंजूरी के लिए वित्त मंत्रालय को भेजा गया था। अब वित्त मंत्रालय से हरी झंडी मिलने के बाद EPFO ने खातों में ब्याज दर को जोड़ने का काम शुरू कर दिया है। पिछला वित्तीय वर्ष और दावे। वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के दौरान जिन सदस्यों ने अपने पीएफ का अंतिम सेटलमेंट भुगतान किया है, उन्हें भी 8.25% की दर से ब्याज का भुगतान किया जा रहा है। ऐसे दावों की संख्या 23 लाख से अधिक है, जो यह दर्शाता है कि बहुत से कर्मचारी इस निर्णय से लाभान्वित होंगे। अंशदान और खाते की कुल धनराशि की जानकारी। सदस्य अपना अंशदान और खाते की कुल धनराशि जानने के लिए निम्नलिखित तरीके अपना सकते हैं। ई सेवा पोर्टल। EPFO के ई सेवा पोर्टल पर यूएएन नंबर और पासवर्ड के जरिए लॉगिन करें। अपनी पासबुक डाउनलोड करें और सभी विवरण देखें। उमंग ऐप। उमंग ऐप के EPF सेक्शन में जाएं। यूएएन नंबर और पंजीकृत मोबाइल नंबर पर प्राप्त ओटीपी डालकर पासबुक देखें।
EPFO app. Google Play Store से EPFO का एकीकृत ऐप डाउनलोड करें। ऐप के माध्यम से अपनी पासबुक देखें। मिस्ड कॉल। EPFO के अधिकृत मोबाइल नंबर नौ नौ छः छः शून्य चार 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 दो पाँच पर अपने पंजीकृत मोबाइल नंबर से मिस कॉल दें। कुछ देर में आपको मैसेज के जरिए बैलेंस की जानकारी प्राप्त होगी। बढ़ी हुई ब्याज दर का लाभ। ब्याज दर में इस वृद्धि का सीधा लाभ कर्मचारियों को मिलेगा। इससे उनकी बचत में वृद्धि होगी और रिटायरमेंट के बाद उनकी वित्तीय स्थिति मजबूत होगी। उदाहरण के लिए, यदि किसी कर्मचारी के खाते में एक लाख रुपए हैं, तो आठ दशमलव एक पाँच परसेंट की तुलना में आठ दशमलव दो पाँच परसेंट ब्याज दर पर उसे अधिक ब्याज मिलेगा। EPFO द्वारा ब्याज दर में की गई यह वृद्धि महत्वपूर्ण है क्योंकि यह करोड़ों कर्मचारियों की बचत और भविष्य निधि को प्रभावित करती है। EPFO ने अपनी नीतियों और योजनाओं में लगातार सुधार करते हुए कर्मचारियों के हित में निर्णय लिए हैं। भविष्य में भी EPFO इस तरह के सुधार और घोषणाओं के माध्यम से कर्मचारियों के वित्तीय हितों की रक्षा करने का प्रयास करेगा। EPFO PensionScheme के नियमों में बड़े बदलाव की तैयारी, रिटायरमेंट के बाद अब मिलेगी ज्यादा पेंशन। EPFO PensionScheme के नियमों में बड़े बदलाव की तैयारी। केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने सोमवार को कहा कि EPFO पेंशन योजना के नियमों में बदलाव पर विचार किया जा रहा है। इसके तहत कर्मचारियों को पीएफ खाते में जमा कुल राशि को पेंशन के रूप में बदलने का विकल्प दिया जा सकता है। EPFO PensionScheme के नियमों में बड़े बदलाव की तैयारी। मंडाविया ने कहा कि सामाजिक सुरक्षा के लिए कर्मचारी भविष्य निधि के तहत कर्मचारियों को और विकल्प दिए जाने की जरूरत है। अगर कोई कर्मचारी रिटायरमेंट के बाद चाहता है कि उसके पीएफ खाते में जमा सारा पैसा पेंशन फंड में बदल दिया जाए ताकि उसे ज्यादा पेंशन मिल सके। सरकार इस पर गंभीरता से विचार कर रही है। भविष्य में सभी पहलुओं पर चर्चा के बाद नियमों में बदलाव की पर्याप्त संभावना है। EPFO PensionScheme के नियमों में बड़े बदलाव की तैयारी। गौरतलब है कि EPFO के तहत नियोक्ता और कर्मचारी दोनों ही कर्मचारी के वेतन का 12% योगदान करते हैं, जिसमें कर्मचारी का पूरा हिस्सा पीएफ खाते में जाता है। वहीं नियोक्ता का आठ दशमलव तीन तीन परसेंट हिस्सा कर्मचारी पेंशन योजना ईपीएस में जाता है, जबकि तीन दशमलव छह सात परसेंट हर पीएफ खाते में जमा होता है। EPFO कर्मचारी पेंशन योजना ईपीएस के जरिए पेंशन जारी करता है।
फिलहाल पंद्रह हजार रुपये की बेसिक सैलरी लिमिट के चलते न्यूनतम पेंशन काफी कम है। अगर नए नियम को मंजूरी मिल जाती है तो कर्मचारी को ज्यादा पेंशन मिलना संभव हो जाएगा। बैंक वेबसाइट की तरह काम करेगा EPFO पोर्टल। EPFO पोर्टल से जुड़ी समस्याओं को लेकर पूछे गए सवाल पर केंद्रीय मंत्री ने कहा कि हम EPFO पोर्टल को बैंकिंग वेबसाइट की तरह बनाने की दिशा में काम कर रहे हैं। अगले छह महीने में इसमें काफी सुधार देखने को मिलेगा। हमारा प्रयास है कि बैंकिंग पोर्टल की तर्ज पर EPFO पोर्टल पर कर्मचारियों को एक क्लिक पर सभी सेवाएं उपलब्ध कराई जाएं। इसके लिए पूरी व्यवस्था में सुधार किया जा रहा है। अब तक 25 फीसदी समस्याओं का समाधान हो चुका है और दिसंबर तक काफी सुधार होगा। EPFO से जुलाई में 20 लाख कर्मचारी जुड़े। मंडाविया ने बताया कि जुलाई में करीब 20 लाख नए कर्मचारी EPFO से जुड़े हैं। जुलाई में चालू वित्त वर्ष में सबसे ज्यादा लोगों ने नौकरी शुरू की है। कुल 19.94 लाख लोगों ने नौकरी शुरू करने के बाद EPFO में पंजीकरण कराया। इनमें से 10.52 लाख कर्मचारी ऐसे हैं जिन्होंने पहली बार नौकरी शुरू की है। इसके साथ ही 18 से 25 वर्ष की आयु में नौकरी शुरू करने वाले युवाओं की संख्या भी 6.25 लाख है, जो कुल नौकरी पाने वाले युवाओं की संख्या का उनसठ दशमलव चार एक प्रतिशत है। महिलाओं पर नजर डालें तो कुल 4.41 लाख ने नौकरी शुरू की। EPFO से जुड़ने वाली इन महिलाओं में से 3.05 लाख पहली बार नौकरी में शामिल हुई हैं, जिनकी उम्र 18 से 25 वर्ष के बीच है। EPFO ने दिया पेंशन भोगियों के लिए बड़ा अपडेट, न्यूनतम पेंशन को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रूपये करेगी। देखें अपडेट। EPFO ने दिया पेंशन भोगियों के लिए बड़ा अपडेट, न्यूनतम पेंशन को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रूपये करेगी। देखें अपडेट। वर्तमान समय में कर्मचारी पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन भोगियों को मिलने वाली न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये है, लेकिन पेंशन भोगियों ने इसे सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग को लेकर जंतर मंतर पर भूख हड़ताल की है। भारत में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के अंतर्गत कर्मचारी पेंशन योजना द्वारा पेंशन भोगियों को प्रदान की जा रही न्यूनतम मासिक पेंशन राशि मात्र एक हजार रुपये है। EPFO ने दिया पेंशन भोगियों के लिए बड़ा अपडेट, न्यूनतम पेंशन को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करेगी।
देखें अपडेट, जो कि सितंबर 2014 से लागू है। इस व्यवस्था में कुल 78 लाख पेंशनधारक शामिल हैं, जो इस न्यूनतम राशि के सहारे अपना जीवनयापन करने को मजबूर हैं। तो चलिए जानते हैं कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने न्यूनतम पेंशन पर क्या नया अपडेट दिया है। आइए देखें विस्तार से जानकारी। EPFO पेंशन भोगियों का आंदोलन। वर्तमान समय में पेंशन भोगियों की ओर से मासिक पेंशन राशि को सात हजार पाँच सौ रुपये तक बढ़ाने की मांग उठाई जा रही है। इसके अलावा वे अन्य लाभों की मांग भी कर रहे हैं। इन मांगों को लेकर कर्मचारी पेंशन योजना की राष्ट्रीय आंदोलन समिति के नेतृत्व में भूख हड़ताल की योजना बनाई गई है, जो कि 31 जनवरी से जंतर मंतर पर शुरू हुई थी। पेंशन फंड सरकारी प्रतिक्रिया और कार्रवाई की कमी। केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव के आश्वासन के बावजूद पेंशन भोगियों का आरोप है कि सरकार उनकी मांगों को पूरा करने में विफल रही है। इसके चलते आंदोलन समिति ने इसे उनकी आखिरी चेतावनी के रूप में प्रस्तुत किया है। एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन वेतन और पेंशन योगदान की व्यवस्था। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के नियमों के अनुसार कर्मचारी और नियोक्ता दोनों ही वेतन का 12% हिस्सा प्रोविडेंट फंड में जमा करते हैं। इसमें से नियोक्ता का तीन दशमलव छह सात प्रतिशत हिस्सा कर्मचारी भविष्य निधि में और आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत हिस्सा कर्मचारी पेंशन योजना में जमा होता है। यह योगदान वेतन के पंद्रह हजार रुपये पर कैलकुलेट किया जाता है, लेकिन इसमें एक हजार दो सौ पचास रुपये की सीमा तय है, जिसे हटाने की मांग पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। कर्मचारी पेंशन योजना के अंतर्गत जीवनयापन की कठिनाइयों को देखते हुए पेंशन भोगियों की मांगें न केवल जायज हैं, बल्कि यह उनके बुनियादी अधिकारों का भी प्रश्न उठाती हैं। यह आंदोलन न केवल सरकार के लिए बल्कि समाज के हर वर्ग के लिए एक जागरूकता का संदेश भी है कि पुरानी पेंशन व्यवस्थाओं की समीक्षा और सुधार आवश्यक है।